यहाँ आप देख सकते हैं 28.3 C cut off Thiruvananthapuram zone से, जबकि 31.28 बेंगलुरु जोन से। क्या इतना कम कट ऑफ गया था? जी हाँ, बिल्कुल इतना ही कम गया था। क्यों गया था? क्योंकि जो ये जो है एक टेक्निकल एग्जाम है, टेक्निकल पेपर का एग्जाम होता है और इसमें जो है बीटेक वाले और डिप्लोमा वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ सीएमए पोस्ट होती है तो उसके लिए जो बी आप लोग बीएससी किए हुए हैं, केमिस्ट्री ऑनर्स है, वो लोग अप्लाई कर पाते हैं। यानी कि इसमें जो है limited number of student apply कर पाते हैं, जिस कारण कट ऑफ कम जाता है। साथ ही साथ टेक्निकल पेपर है तो जिसमें जो जिसमें योग्यता रहती है वही अप्लाई कर पाते हैं। साथ ही साथ आपका जो है इसमें अगर आप कम नंबर भी लाते हैं तो भी आपका आराम से एडमिशन हो सकता है, अगर आपकी स्ट्रेटेजी सही है और आप बिल्कुल सही से स्ट्रेटेजी वाइज तैयारी कर रहे हैं। तो आपकी तैयारी कैसी है? 2015 का ये कट ऑफ मैंने दिखाया, उसके बाद आपको 2019 का डिफरेंट जोन में कट ऑफ दिखाऊंगा, तो आपको पूरा वीडियो देखना है हर जोन का, क्योंकि अगर आपको सच में इस बार लेनी है नौकरी तो ये नहीं कि मेरा फेवरेट जोन है चेन्नई तो उसी का कट ऑफ देख लिया, या फिर भोपाल या फिर अहमदाबाद का कट ऑफ देख के रह गया। नहीं, आपको हर जोन का कट ऑफ देख लेना है। और अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो मन चाहे जोन से, और अगर आपकी तैयारी लग रही है कि उतनी अच्छी नहीं है या फिर आप और उसे इस साल हर हालत में नौकरी लेना है तो आप देख लीजिए कि किस जोन से कम कट ऑफ जाता है, फिर उस जोन में अप्लाई कीजिएगा। तो मैं सत्यपुरी, आप सबका स्वागत है Puri Pathsala में। वीडियो में आगे बढ़ते हैं, उससे पहले आप लोग जो भी चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे आपके आने वाली अपकमिंग वैकेंसी की हर जानकारी बिल्कुल प्रूफ से और सही समय पे आपको दी जाएगी। तो चलिए वीडियो में बढ़ते हैं आगे। ये देखिए 2015 का कट ऑफ जो है जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी के लिए। इलाहाबाद से देख लगते हैं सकते हैं आप 61.45, 54, 47, 41, मुंबई 61, 53, 41, 35, सिकंदराबाद 66, 59, 53, 41, सिकंदराबाद देख लीजिएगा ज़्यादा कट ऑफ चल गया है। कोलकाता देखिए सभी लोग पूछते हैं, यूपी वाले और बिहार वाले यहाँ से काफ़ी अप्लाई करते हैं, 58, 53, 47, 38, अहमदाबाद 64, 59, 47, 40। उसके बाद जो है आपका भोपाल 60, 52, 44, 33। आपको एक बात और ये समझना है कि ये जो है आपका सीबीटी वन का कट ऑफ है और आपका जो है ये 2015 का कट ऑफ है। इसके बाद हम 2019 का भी कट ऑफ देखेंगे। देख लीजिए अजमेर का कट ऑफ देखिए, अजमेर से ज़्यादा जाता था, लेकिन देखिए 62, 56, 51 और 46 जो गया एसटी के लिए। चेन्नई अनरिजर्व का 59, ओबीसी 46, एससी 39 और एसटी 34 कितना कम कट ऑफ गया है। भुवनेश्वर से 61, 54, 49, 47। चेन्नई से इस बार एनटीपीसी का भी काफ़ी कम कट ऑफ गया है, यानी अच्छे मार्क्स पे। साथ ही ग्रुप डी का भी यहाँ पे कम कट ऑफ गया है इस साल 2022 का जो फाइनल कट ऑफ था। पटना देखिए कितना ज़्यादा 79, 74, 68, 57, बेंगलोर 51, 46, 33, 31। रांची देख लीजिए आप, रांची से कई लोग अप्लाई करते हैं, ज़्यादा गया 74, 68, 61, 55, तिरुवनंतपुरम 51, 45, 37, 28, मुजफ्फरपुर 74, 69, 61, 54। गुवाहाटी की बात करें 72, 67, 63, 56। चंडीगढ़ देख लीजिए 70, 61, 54, 49। सारा जोन का कट ऑफ आपको देखना है और कोशिश करना है कि अगर पॉसिबल हो तो लिख लें, क्योंकि आपको इस बार हर हालत में नौकरी लेनी है। बिलासपुर 61, 53, 44, 39, गोरखपुर 72, 66, 54, 47, सिलीगुड़ी 68, 58, 53, 46, मालदा देख लीजिए 72, 68, 61, 53 और जम्मू का देखिए 63, ओबीसी था नहीं 47, 41। तो ये था 2015 का कटऑफ। अब देख लेते हैं 2019 में क्या कटऑफ गया था। ऑल जोन से अहमदाबाद जनरल 65, ओबीसी 60, एससी आपका 48 और 43। एक चीज़ आ रहा है आपको समझना है कि यहाँ पे जो ये था ये 100 का पेपर हुआ था, जबकि सीबीटी 2 में आपका 150 का पेपर होता है, तो इसको भी आप याद रखिएगा। देखिए अजमेर का कट ऑफ देख रहे हैं आप अपने सामने 63, 58, 53, 47। अजमेर के बाद इलाहाबाद 62, 56, 49, 42, बेंगलोर 53 कम गया है बेंगलोर का 35, 34, भोपाल 62, 54, 46, 33, भुवनेश्वर देखिए 61, 56, 51, 48। आप लोग चाहेंगे कि ये वाला कुछ जो है कट ऑफ आपको मिल जाए तो हम लोग का चैनल है Puri Pathsala जो है करके आप अगर टेलीग्राम में सर्च करते हैं तो वहाँ आपको सारा का सारा पीडीएफ मिल जाएगा। साथ ही कमेंट बॉक्स में मैं लिंक डाल दूंगा। नया चैनल ही खोला है अभी, 700-800 जो है मेंबर वहाँ पर जुड़े हैं, तो इस छोटे से मेंबर का हिस्सा हो जाइए और अपने भाई के चैनल को सपोर्ट ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कर लेना आप सभी। बिलासपुर 63, 55, 46, 42, चंडीगढ़ देख लीजिए 71 ज़्यादा गया 62, 56, 49। उसके बाद देखिए चेन्नई कम गया 61, 40। देख रहे हैं आप चेन्नई का हर साल ही कम जा रहा है 42, 36, गोरखपुर 73, 67, 56, 49, गुवाहाटी 72, 67, 63, 56। गोरखपुर इस बार रेड जोन में रहा है। ग्रुप डी का भी कटअप यहाँ पे जो है आरआरसी गोरखपुर से काफ़ी ज़्यादा गया था। हम जम्मू कश्मीर देखिए 65, 48, 42, 59, 54, 48, 39। मालदा देखिए ज़्यादा चल गया 73, 69, 62, 54। उसके बाद मालदा के बाद बात करें तो आपका जो आ गया है मुंबई 63, 55, 44, 37, मुजफ्फरपुर 74, 69, 63, 55। पटना देख लीजिए कितना ज़्यादा गया 79, 76, 69, 58। रांची 75 ज़्यादा गया 69, 62, 56। किसी ने सोचा नहीं होगा कि पटना रांची में इतना ज़्यादा जा सकता है। सिकंदराबाद 68, 61, 54, 43, सिलीगुड़ी 69, 59, 54, 48। उसके बाद जो आ जाता है आपका तिरुवनंतपुरम 52, 46, यानी तिरुवनंतपुरम में कम गया 38 और 30। तो आप देख रहे हैं कि अलग अलग जोन में आपका कितना कट ऑफ जा रहा है। और कुछ लोग आप लोग बात करेंगे कि वैकेंसी के बारे में, तो याद रखिएगा जीडीसी में आपकी वैकेंसी आ चुकी है, जेई की वैकेंसी के लिए जीडीसी में बोला जा चुका है। तो जब भी वैकेंसी आती है जीडीसी की तो ठीक याद रखिएगा उससे 3 से 4 महीने बाद जो है ओपन में डायरेक्ट रिक्रूटमेंट डीआर वैकेंसी जो आ जाती है, तो उसकी भी वैकेंसी आपको जल्दी देखने मिलेगी और आपको 2023 के लास्ट तक जो है नवंबर दिसंबर तक जरूर देखने मिल सकती है, या फिर जनवरी और फरवरी 2024 इलेक्शन से पहले आपको जरूर से जरूर देखने मिलेगी। और चूंकि ये एक टेक्निकल एग्जाम है तो जैसे ही आपकी नोटिफिकेशन आएगी तो 3 महीने के अंदर एग्जाम हो जाएगा और उसके बाद रिजल्ट जारी करके 3 महीने के अंदर सीबीटी 2 भी हो जाएगा। तो आप लोग अभी से तैयारी कर लें और ये चैनल आपकी तैयारी में एक महत्वपूर्ण योगदान दिखाएगा आपके हर पल की तैयारी में, यानी आपको किस बुक का सिलेक्शन करना है और कैसी प्रिपरेशन स्ट्रेटजी रखनी है। तो इस चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।